नाइन मंथ बैक मेरी एक पेशेंट का आईवीएफ से पॉजिटिव हुआ और वो भी ट्विन प्रेगनेंसी। उसके बाद स्कैनिंग किया गया तो सारा इवेंट्स नॉर्मल था। दोनों जो फीटस थे वो काफ़ी अच्छे ग्रो कर रहे थे, कार्डियक एक्टिविटी भी बहुत अच्छी थी। 16 साल के बाद ये रिज़ल्ट डेफिनेटली पेशेंट के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ था। लेकिन जब मैंने टेंथ वीक में उसका अल्ट्रासाउंड किया तो उस समय उसका एक सैक थोड़ा छोटा दिखा। तो इसके बारे में मैंने पेशेंट से काउंसलिंग भी की कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई सेकंड जो सैक है वो रिग्रेस भी कर सकता है। ये सुनकर थोड़ा तकलीफ़ भी हुआ पेशेंट को। फिर दोबारा जब ट्वेंटी वीक्स मैंने स्कैन किया तो उस समय जो सेकंड सैक था वो कम्प्लीटली रिग्रेस हो चुका था, कार्डियक एक्टिविटी लॉस्ट हो चुकी थी। अब इस बात का डर था कि ये जो फर्स्ट ग्रोइंग फीटस है वो नाइन मंथ तक जाएगा या नहीं जाएगा, और वो जाएगा भी तो वो जो बच्चे जन्म लेंगे वो कॉन्जेनाइटिक कॉन्जेनेटिकली एक्टिव होंगे या नहीं। लेकिन सबसे खुशी की बात है कि कल मैंने सिजेरियन से एक बेबी को जो डिलीवर किया वो बेबी बिल्कुल ही एक्टिव है, कोई भी अनुवांशिक कॉन्जेनाइटल प्रॉब्लम नहीं है और माँ को इतनी खुशी है इस 16 साल के बाद उसे एक इतना सुंदर और हेल्दी बेबी मिला उसे।